सामने हो मंजिल तो रास्ता ना मोड़ना, जो भी हो मन में वो सपने ना तोड़ना। कदम कदम में मिलेंगे मुश्किलें आपको, सितारे छूने के लिए कभी ज़मीन ना छोड़ना। इसी उत्साह के साथ जय हिंद छात्रों, मैं इशार अहमद Competition Community के इस Question Session Program में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप अपनी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी युद्ध स्तर पर कर रहे होंगे। छात्रों, हमारा विषय जो चल रहा है वो है भारतीय भूगोल, और भारतीय भूगोल का तीसरा टॉपिक है आज हमारा प्राकृतिक विभाजन एवं भूगर्भिक संरचनाएं। साथ में हिमालय के भी प्रश्न हम इसमें करने वाले हैं। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए इसे कुछ इस प्रकार से प्रारंभ करते हैं। और हाँ साथियों, जो छात्र पहली बार इस वीडियो को देख रहा होगा वो पहले वीडियो में जाके प्रश्न सत्र जो चल रहा है उसके बारे में व्याख्या जान सकता है। ठीक है, तो ज़्यादा समय ना लेते हुए आइए इस प्रश्न सत्र को स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन सेशन को स्टार्ट करते हैं। आइए, हमारा पहला सब्जेक्ट है भारतीय भूगोल, जो सब्जेक्ट चल रहा है, और तीसरा टॉपिक है हमारा प्राकृतिक विभाजन, भूगर्भिक संरचनाएं एवं उत्तर का पर्वतीय प्रदेश, मतलब हिमालय से जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं उन प्रश्नों को इस सत्र में हम करेंगे। आइए, पहला प्रश्न है छात्रों, भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभक्त है? याद रखिएगा, भारत जो है वो आपका चार प्राकृतिक प्रदेशों में विभक्त है। अब वो कौन-कौन से हैं आइए देख लेते हैं। ठीक है, ये हमारा सबसे पहले उत्तर का पर्वतीय प्रदेश जो हमारा टॉपिक आज का होने वाला है। ठीक है, उसके बाद ये भारत का मैदानी भाग, ये वाला हो गया आपका प्रायद्वीपीय भारत का पठार, पेनिनसुलर प्लेटू। ठीक है, मिनरल्स वगैरह यहाँ सबसे ज़्यादा मिलेंगे। फिर उसके बाद तट और आपका द्वीप समूह, ये चारों को यहाँ यही नहीं, ये तट और आपका द्वीप समूह को एक साथ लिया गया है। ठीक है, एनसीईआरटी में आपका अलग-अलग लेता है, छह भौगोलिक विभाजन उसमें एनसीईआरटी में करता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, आंसर जो है वो चार ही लिया है। आइए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल है? ठीक है, तो याद रखिएगा सिंधु नदी क्षेत्र जो है वो आपका मरुस्थल है। ठीक, अब ये कैसे, आइए नक्शे में इस प्रकार देखते हैं इसे। ये रहा सिंधु नदी क्षेत्र, ठीक है, ये वाला भाग, ये पूरा भाग जो है मरुस्थली भाग है जो कि सिंधु नदी के क्षेत्र अधिकार के अंतर्गत आता है। आइए अगला प्रश्न, आगे प्रश्न के ओर बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर तीन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है? याद रखिएगा आपका गोंडवाना चट्टान क्रम जो है वो सबसे नवीनतम चट्टान क्रम है। अब ये कैसे, आइए इसे कुछ इस प्रकार समझते हैं। ठीक है, यहाँ तो दिया नहीं है लेकिन एक ब्लैंक पेज लेके समझ सकते हैं। याद रखिएगा साथियों, ये रही हमारी पृथ्वी, ठीक, कुछ इस प्रकार है, मान लीजिए कुछ इस प्रकार है, ये हो गया आपका जीरो डिग्री इक्वेटर। ठीक है, पृथ्वी आज से करोड़ों वर्ष पहले दो भागों में विभक्त थी। ये वाला भाग था आपका अंगारा लैंड और ये आपका गोंडवाना लैंड।
गोंडवाना लैंड, ठीक है। इसी को प्लेट विवर्तनी का सिद्धांत या प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी भी कहा जाता है, ठीक है। जब ये धीरे धीरे करोड़ों वर्ष पश्चात एक दूसरे से मिले तो यहाँ पर स्थित हुआ आपका, यहाँ से जाके मिला आपका भारत, ठीक है, प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी के अकॉर्डिंग, ठीक है। आप पढ़े होंगे इसके विषयवार, आप जब पढ़ते होंगे तो इसे ज़रूर पढ़िए, ठीक है। ये बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए। प्रश्न के अनुसार मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आपका गोंडवाना क्रम नवीनतम क्यों है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से भारत का नक्शा ले सकते हैं हम। आइए इस प्रकार समझाता हूँ यहाँ से, ठीक है। ये कुछ इस प्रकार से भारत है, ठीक है। तो आपका जब प्लेट विवर्तनी के तहत आपका गोंडवाना लैंड अंगारा लैंड से मिला, इस प्रकार से धीरे धीरे आगे टकराते गया, तो आपका यहाँ पर हिमालय पर्वत का निर्माण हुआ। लेकिन जब ये आपका मेडागास्कर की तरफ से आगे बढ़ रहा था, ठीक है, तो यहाँ पर बहुत ही भूकंपीय घटनाएं हुई, ठीक है, इस क्षेत्र में। तभी यहाँ पर महाराष्ट्र वाले क्षेत्र में डेक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ, ठीक है, आप पढ़े होंगे इसको, ठीक है। उसके बाद ये वाला कहलाता है क्षेत्र आपका छोटा नागपुर का पठार वाला क्षेत्र, ठीक है। यहाँ गोंडवाना क्रम की चट्टानें बहुत मिलती है, जो कि ज़्यादा नहीं दबने की वजह से यहाँ से कोयले की प्राप्ति सबसे उत-, को, कोयले का उत्पादन सबसे ज़्यादा होता है। तो कुछ इस प्रकार से हम इसे समझ सकते हैं कि गोंडवाना नवीनतम क्यों है, ठीक है। उसके बाद आपका आता है धारवाड़ क्रम का, हम नक्शे में कुछ इस प्रकार देखें, ठीक है। भारत का नक्शा है जब हमारे पास, तो कुछ इस प्रकार से समझ सकते हैं इसे, ठीक है। यहाँ है आपका डेक्कन ट्रैप, पूरा महाराष्ट्र क्षेत्र, ठीक है। यहाँ भूकंप नहीं आ सकता, लेकिन लातूर एक प्रश्न पूछा गया था, लातूर में भूकंप आया था, वो लातूर महाराष्ट्र में ही है, ठीक है, तो अपवादित है वो, इसीलिए पूछा जाता है, ठीक। ये कर्नाटक वाला क्षेत्र आपका धारवाड़, अगर भौगोलिक दृष्टिकोण से अगर कर्नाटक का नाम बोला जाए तो आपका धारवाड़ क्षेत्र कहलाता है, ठीक। उसके बाद ये वाला रायसीना वाला एरिया, ठीक, ये आपका विदर्भ, झारखंड तक के ये पूरा छत्तीसगढ़ का ऊपर वाला भाग, पूरा छोटा नागपुर का पठार, और छोटा नागपुर का पठार जो कि यहाँ बताया मैंने आपका ज्वालामुखी घटना हुई थी जो, वो आपका यहाँ तक के ऊपर पूर्वोत्तर राज्यों तक के आपका गोंडवाना शैलक्रम के चट्टान पाई जाती है। आशा करता हूँ आप लोग को ये समझ में आया होगा कि गोंडवाना नवीनतम क्यों है, मतलब नई क्यों है, ठीक है। तो आइए, कहाँ थे हम, यहाँ थे, ठीक, आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर चार है हमारा, भारत में पश्चिमी घाट को क्या कहते हैं? याद रखिएगा पश्चिमी घाट को सह्याद्री घाट कहते हैं, ठीक है। पूरा जो कि आपका कोंकण, मालाबार तट और आपका पूरा क्षेत्र इसी के अंतर्गत आता है। देखिए यहाँ पर दिखाई दे रहा है कोंकण तट, मालाबार तट और आपका कन्नड़ तट। पूरा क्षेत्र क्या कहलाता है आपका? सह्याद्री कहलाता है, ये सह्याद्री पर्वत श्रृंखला, ठीक है। तो इस प्रकार याद रखना है। साथ ही याद रख सकते हैं काठियावाड़ आगे में प्रश्न रखा गया है, ठीक है। यहाँ पर उत्तरी सरकार का मैदान कहाँ से कहाँ तक के, आंध्र प्रदेश से पश्चिम बंगाल, तो उड़ीसा से प्रश्न पूछता है हमेशा। उड़ीसा कौन से क्षेत्र, तट क्षेत्र के अंतर्गत आता है आपका? पश्चिमी सरकार, सॉरी उत्तरी सरकार के अंतर्गत। पूर्व का मैदान ये वाला क्षेत्र है, कोरोमंडल तट कहलाता है, हमेशा प्रश्न पूछा जाता है, तो इसे स्क्रीनशॉट के तहत आप ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला प्रश्न है, काठियावाड़ा प्रायद्वीप किस राज्य में है? अभी बताया मैंने, कहाँ है? गुजरात में है, ठीक है। ये वाला क्षेत्र गुजरात, काठियावाड़ा तट, ठीक है, यहाँ खंबात की खाड़ी, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए अगला है question number six, New Moore द्वीप किन दो देशों के, यहाँ पर किन होगा जी, ठीक, क्षमा चाहूंगा इसके लिए, ठीक है, किन दो देशों की सीमा पर स्थित है? तो याद रखिएगा भारत और बांग्लादेश के बीच में इसका विवाद चल रहा है अभी, ठीक है। ब्रह्मपुत्र और गंगा दोनों का जो डेल्टा बना है उससे नए द्वीप का निर्माण हो गया है, जिसका नाम दे दिया गया है न्यू मूर द्वीप, और यही जो है भारत और बांग्लादेश के बीच में विवाद का क्षेत्र बन गया है, ठीक है। आइए यहाँ पर कुछ नक्शे में इस प्रकार समझें इसे, ठीक है। ये रहा बांग्लादेश, ठीक, ये आपका यहाँ से निकलती है आपका ब्रह्मपुत्र नदी, और यहाँ से आपका निकलती है गंगा नदी, ठीक है। ये दोनों के संगम स्थल में, ये सुंदरवन के डेल्टा के अकॉर्डिंग मैंने इस क्वेश्चन को आप लोग तक पहुंचाया है, ठीक है। यहाँ पर याद रखना सुंदरवन का डेल्टा किधर है, तो पश्चिम बंगाल क्षेत्र में, ठीक है। तो सुंदरवन का डेल्टा के आगे आपका बन गया है न्यू मूर द्वीप, क्वेश्चन पूछने लायक है, ठीक है। तो आइए आगे बढ़ते हैं, ज़्यादा समय ना लेते हुए। प्रश्न नंबर सेवन है हमारा, सात है हमारा, देश में निम्नांकित में से कौन सा भौगोलिक क्षेत्र सबसे प्राचीन है, ठीक है। तो याद रखिएगा आपका भारतीय प्रायद्वीपीय पठार जो है सबसे प्राचीन है, ठीक है। हिमालय सबसे नया, ठीक है। उत्तरी उत्तर का विशाल मैदान ये भी जो है हिमालय की वजह से बना है, ठीक है। पूर्वी तटीय मैदान ये आपका क्या बोलते हैं प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी के तहत बना है, लेकिन भारतीय प्रायद्वीपीय पठार आपका प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी के अकॉर्डिंग पहले कहाँ था आपका मेडागास्कर से जुड़ा हुआ था, वो धीरे धीरे बढ़ते हुए आगे गया। इस थ्योरी को आप जरूर पढ़े होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न नंबर आठ है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं हम, हाँ हिमालय का विभाजन किया है, ठीक है। असम हिमालय, अब असम हिमालय जो आइए नक्शे में कुछ इस प्रकार देखेंगे, यहाँ पर बन जाएगा ये सीधा असम हिमालय जो है वो तीस्ता से ब्रह्मपुत्र सही है, कुमायूं हिमालय अतलस से काली नदी सही है, नेपाल हिमालय काली से तीस्ता ये भी सही है, ठीक है, पंजाब हिमालय, सिंधु नदी से सतलज नदी एकदम सही है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा आपका वन टू थ्री फोर। ठीक, आइए कुछ इस प्रकार देखें इसे आगे। ठीक, यहाँ दिखाई दे रहा है। ठीक है, सिंधु नदी से आपका सतलज नदी, पंजाब हिमालय, यहाँ देखें हम प्रश्न में। ठीक है, सिंधु नदी से आपका कहाँ चले गया? सिंधु नदी से सतलज नदी, पंजाब हिमालय। ठीक, तो कुछ इस प्रकार यहाँ ये है, आप देख के समझ सकते हैं। और सतलज नदी, काली नदी, कुमायूं हिमालय, नेपाल जो है काली और आपका तीस्ता नदी के बीच में है। ठीक है, तीस्ता और ब्रह्मपुत्र क्या कहलाएगा? असम हिमालय। तो इसे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और अच्छी तरीके से समझ सकते हैं। प्राकृतिक विभाजन के तहत ये प्रश्न हमेशा पूछा जाता है। ठीक, उसके बाद है निम्न में से कौन सा सक्रिय ज्वालामुखी है? ठीक है, तो भारत में एक और एकमात्र आपका सक्रिय ज्वालामुखी है वो बैरन द्वीप। ठीक है, तो याद रखना है। ठीक, आगे बढ़ते हैं, बैरन जो है वो सक्रिय ज्वालामुखी है। प्रश्न दस है हमारा, हिमालय किस प्रकार का पर्वत है? याद रखिएगा हिमालय जो है वलित या मोड़दार पर्वत है, तो इसका आंसर होगा आपका मोड़दार पर्वत। ठीक है, वलित पर्वत से भी इसको दर्शाया जाता है, हिमालय जो है वलित पर्वत है और आपका मोड़दार पर्वत है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। पश्चिमी भाग में हिमालय की श्रेणियों का दक्षिण से उत्तर की ओर निम्नांकित में से कौन सा क्रम सही है? ओके, ठीक है, देखिए हिमालय, महान हिमालय, लघु हिमालय, शिवालिक हिमालय, नहीं बिल्कुल नहीं। क्या बोल रहा है आपका? पश्चिम से दक्षिण से उत्तर, दक्षिण से मतलब साउथ टू नॉर्थ। आइए इसका क्रम देखें। साउथ में सबसे क्या होगा? शिवालिक पहले होगा, तो दो में शिवालिक है। ठीक है, ठीक है, देख लिए। पहले वाले को देखते हैं, शिवालिक, हिमालय, महान हिमालय, शिवालिक, महान हिमालय। ये वाला तो गलत ही होगा, यहाँ पर होगा आपका लघु हिमालय। क्षमा चाहूँगा इस गलती के लिए। ठीक है, यहाँ पर होगा आपका लघु हिमालय, तो ये वाला ऑप्शन सही होगा। अब ये कैसे होगा, आइए नक्शे में दिखाता हूँ आप लोग को। शिवालिक हिमालय, लघु हिमालय, फिर उसके बाद महान हिमालय, फिर ट्रांस हिमालय है। ठीक है, आइए दिखाते हैं। ये रहा नक्शा। ठीक है, तो ये आपका पहले हम कहाँ से प्रश्नानुसार चलेंगे, पहले शिवालिक लिए हम, फिर उसके बाद लघु जो कि ये वाला क्षेत्र है, दूसरे कलर से बनाते हैं। आइए ये कलर ले लेते हैं, ये कुछ इस प्रकार से। ठीक है, ये लघु हिमालय। फिर उसके बाद आपका ये महान हिमालय जिसमें सबसे ऊंची चोटी बहुत दूर से फैला हुआ है। ठीक है, वो ऊपर में पामीर का पहाड़ दिखाई दे रहा होगा, विश्व की छत कहा जाता है जिसे। ठीक है, तो उसको पढ़ते हैं। वैसे अभी प्रश्नानुसार यहाँ चलते हैं, तो हमारा शिवालिक, फिर उसके बाद लघु, फिर महान हिमालय, और ये वाला भाग हमारा कहलाता है ट्रांस हिमालय। ठीक है, अरे क्षमा चाहूँगा, इसमें कैसे कैसे कलर का हो जा रहा है, एक ही कलर निकालो। ये हो जाएगा आपका ट्रांस हिमालय। तो कुछ इस प्रकार से प्रश्न हल होगा। तो ये समझ में आया होगा। आइए इसे कुछ अलग दृष्टिकोण से समझें कि ये नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे का। याद रखिएगा हिमालय जो पर्वत है वो चार भागों में विभक्त है, ठीक है। पहला आता है हमारा ट्रांस हिमालय, दूसरा आता है हमारा महान हिमालय, वृहद हिमालय कहते हैं जिसको, फिर लघु हिमालय आता है, सॉरी आपका हाँ लघु हिमालय आता है, फिर उसके बाद आता है आपका शिवालिक, ठीक। तो इस क्रम में हमें याद रखना है। और ट्रांस हिमालय के जो आपका क्रम है जिसमें ग्लेशियर सबसे ज़्यादा मिलते हैं उसे हमें याद रखना जरूरी है। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल श्रेणी, ठीक है। तो इस प्रकार से इस नक्शे को आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और हम अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। आइए, प्रश्न है हमारा, किन दो पर्वत श्रेणियों में श्रेणियों के मध्य कश्मीर घाटी स्थित है? तो याद रखिएगा पीर पंजाल और महान हिमालय के मध्य में आपका क्या स्थित है? आपका पीर पंजाल किसमें दिख रहा है? ठीक ये है। इस प्रकार से एलिमिनेट करना है जब हमें मालूम हो तो। कश्मीर घाटी वृहत हिमालय और पीर पंजाल के बीच में बताया मैं, पीर पंजाल और वृहत हिमालय के बीच में आपका क्या स्थित है? कश्मीर घाटी। आइए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित भारत का बेसाल्टी लावा प्रदेश है। देखिए इसका आंसर तटीय मैदान हो गई, नटीय मैदान नहीं होगा, है ना, यहाँ पर होगा आपका तटीय मैदान, ठीक है। वैसे वो आंसर सही नहीं है। फिर उसके बाद है वृहद मैदान, दक्कन का पठार या हिमा हिमालय नहीं होगा, ये हिमालय होगा, ठीक है। तो इसके लिए भी क्षमा चाहूँगा, हिमालय श्रेणी, ठीक है। तो याद रखिएगा आपका बेसाल्टी क्षेत्र दक्कन का पठार जो कि बहुत ही मजबूत है और आपका भूकंपीय दृष्टिकोण से बहुत ही आपका सेफ जगह है। लेकिन लातूर जो कि प्रश्न पूछा है वो अपवादित है, आपका महाराष्ट्र में हुआ था, ठीक। तो इधर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। आगे बढ़ते हैं प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, प्रायद्वीपीय भारत की कोयला पट्टी किस काल में विकसित हुई थी? ठीक है, कोयला पट्टी किस काल में विकसित हुई थी? देखिए गोंडवाना काल, कड़प्पा काल, धारवाड़ काल, आर्यन काल और आपका प्लास्टिसोन, प्लास्टिसो, प्लास्टी, प्लास्टोसीन काल, सॉरी, ठीक है, जबान पलटता नहीं है कभी कभी, ठीक है। तो याद रखिएगा गोंडवाना काल में ही आपका किसका, आपका कोयला, कोयले का, कोयले पट्टी का निर्माण हुआ था, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न नंबर पंद्रह है, निम्नलिखित में से कौन सी भारत की नवीनतम पर्वत श्रेणी है? ठीक है, तो याद रखिएगा हिमालय, मैं पहले प्रश्न में भी बताया था, इससे पहले मतलब आगे के क्वेश्चन में बताया था आपको, हिमालय जो है सबसे आपका नवीनतम है, तो हिमाद्री श्रेणी जो है आपका ये आंसर हो जाएगा, इधर उधर देखना नहीं। और सबसे प्राचीन बोलेगा तो आपका अरावली श्रेणी, ठीक, गुरु शिखर इसकी सबसे बड़ी चोटी है और उसकी गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है, तो याद रखना है। आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्न कथनों के आधार पर सही विकल्प का चुनाव करें, ठीक है। अच्छा, ये C G P S C pre 2022 में पूछा गया प्रश्न है, आइए देखिए इसे। क्या है इसका कथन एक, प्लेट विवर्तनिकी यानी प्लेट टेक्टोनिक्स का सिद्धांत 1967 में एच एच हेस ने दिया था, ठीक है, दिया है वो तो मान सकते हैं हम। फिर दूसरा कथन दो है, प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत समुद्र तल विस्तारण सिद्धांत पर आधारित है, ये भी सही है। लेकिन कथन एक में विवाद है। याद रखिएगा प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी जो है, इंग्लिश मीडियम वाले कुछ इस प्रकार देख सकते हैं, ठीक है। तो प्लेट टेक्टोनिक्स थ्योरी जो है वो किसी एक भूगोलवेत्ता द्वारा नहीं बनाया गया है, उसमें बहुत सारे चीज़ों को ला के एक साथ मिला दिया गया है, मर्ज कर दिया गया है। तो इसके अनुसार आपका कथन एक असत्य है, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ हैरी हेस ने सिद्धांत नहीं है, बहुत सारे वैज्ञानिकों का ये संकलन है, ठीक। उसके बाद है आपका ये वाला बिल्कुल सही है, विवर्तनिकी सिद्धांत समुद्र तल विस्तारण सिद्धांत पर आधारित है, ठीक है। तो आपका कथन एक असत्य है, परंतु कथन दो सत्य है। इसे डिटेल में जरूर पढ़िएगा, ठीक। आगे बढ़ते हैं, आइए। निम्नलिखित हिम नदी का उनकी लंबाई के घटते क्रम में सजाएं, ठीक है। तो इसका आंसर जो है आपका इस प्रकार है, ठीक है। इस पर भी आपको द्रांग द्रुंग सोनीपान और बारासिंह, इसके पूरे ग्लेशियर्स के नाम जो है आपके रख दिए गए हैं, वो कुछ इस प्रकार है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और प्रश्न के दृष्टिकोण से, परीक्षा के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब ग्लेशियर से प्रश्न पूछे जा रहे हैं, ग्लेशियर के प्रश्न हमें याद होना जरूरी है। मैपिंग कर करके कर करके याद करिए, बहुत अनिवार्य है ये ऐसे प्रश्न, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 है, हिमालय पर्वत श्रेणियां निम्नलिखित में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है, ठीक है। तो आइए नक्शे में देखते हैं, ठीक है। पहले देख लें ऑप्शन, उत्तराखंड का है, उत्तर प्रदेश का है, सॉरी उत्तर प्रदेश का नहीं है, सिक्किम का है, हिमालय हिमाचल प्रदेश का, हिमालय प्रदेश नहीं होगा, ये हिमाचल प्रदेश होगा, ठीक है, हिमाचल प्रदेश होगा, ठीक। इस प्रकार लिख देता हूँ इसको, ठीक है, हिमाचल प्रदेश, ठीक, हिमाचल प्रदेश का भाग है। तो उत्तर प्रदेश सीधा सीधा दिखाई दे रहा है, उत्तर प्रदेश का भाग नहीं, हिमालय वाले क्षेत्र में, सॉरी नेपाल वाले क्षेत्र में हिमालय जो है फैला हुआ है, उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में नहीं है, ठीक। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, हिमालय के किस भाग पर करेवा भू आकृति पाई जाती है? याद रखिएगा ये जितने भी झील निक्षेप होते हैं, झील का जितना जमाव होता है उससे निर्मित ये करेवा क्षेत्र कहलाता है, जिसमें कि केसर की खेती की जाती है, उसके लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। तो कश्मीर हिमालय इसका आंसर होगा। कश्मीर हिमालय में बहुत ही ये प्रसिद्ध है, केसर की खेती के लिए बहुत ही आपका उपयुक्त जगह है। आइए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, भारत का पूर्वी घाट किस प्रकार का पर्वत है? ठीक है, पूर्वी घाट किस प्रकार का पर्वत है? तो याद रखिएगा, ज्वालामुखी पर्वत नहीं है, मोरदार पर्वत ये तो भाई हिमालय है, ब्लॉक पर्वत ये नहीं है, ये तो पश्चिमी घाट है, अवशिष्ट पर्वत जो है आपका, ये आपका आंसर होगा। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, साइलेंट वैली निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? सीधा सीधा आंसर है इसका, केरल में स्थित है साइलेंट वैली। ठीक है, साइलेंट वैली अपने मतलब बायोडायवर्सिटी के लिए बहुत ही प्रसिद्ध है। ठीक, आइए आगे बढ़ते हैं। भारत का सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र, सर्वाधिक खनिज युक्त शैल तंत्र, बहुत ही खतरनाक सा प्रश्न नजर आ रहा है, देखते हैं आगे। धारवाड़ शैल तंत्र, विंध्यन शैल तंत्र, कड़प्पा शैल तंत्र, गोंडवाना शैल तंत्र। याद रखिएगा धारवाड़ शैल तंत्र है ये आपका खनिज के दृष्टिकोण से बहुत ही आपका प्रसिद्ध है। यहाँ से बहुत सारे खनिज हमें मिनरल्स प्राप्त होते हैं, जैसे कि लोहा, आयरन, आपका टीन और आपका क्या बोलते हैं, बहुत सारे यहाँ से टीन, कोरंडम वगैरह बहुत सारे आपके यहाँ से खनिज प्राप्त होते हैं हमारे धारवाड़ शैल तंत्र से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। आइए, ये कैसे नक्शा आ गया अचानक। ठीक है, धारवाड़ कहाँ है देखिए, यहाँ पर धारवाड़ क्षेत्र है, कर्नाटक बताया था ना, कर्नाटक वाला क्षेत्र जो है आपका धारवाड़ का क्षेत्र है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, भारत की सबसे ऊंची चोटी किस राज्य में स्थित है? ठीक है, सिक्किम, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर। ठीक है, तो गॉडविन ऑस्टिन के टू, ठीक है, के टू ये आपका गॉडविन ऑस्टिन, ये कहाँ है आपका? जम्मू कश्मीर में है। लेकिन यहाँ पर एक अपवाद है, किस प्रकार से अपवाद है? यहाँ पर है गॉडविन ऑस्टिन, जो कि आपका कुछ भाग पीओके वाला बताया था ना, ठीक, पीओके वाला क्षेत्र और ये अक्साई चीन वाला भाग। ठीक है, तो आपका ये कहाँ स्थित है? कुछ भाग जो है आपका के टू का गॉडविन ऑस्टिन का पीओके वाले क्षेत्र में है। ठीक है, सिक्किम में क्या है? कंचनजंगा है। ठीक, आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखते हैं। भारत की सबसे ऊंची चोटी हो तो गया, आगे बढ़ते हैं। ट्वेंटी फोर है, स्वासी नहीं होगा, ये खासी जनजाति होगा। क्या होगा? खासी जनजाति। ठीक है, ये भी जो है आपका ऐसे ही होगा। खासी जनजाति निवास करती है, खासी की पहाड़ी में बिल्कुल करती है, जयंती की पहाड़ी में बिल्कुल करती है, तो ये दोनों आंसर सही होगा, ए और बी दोनों। ठीक है, इस प्रकार से आंसर लेना है। ठीक है, अब ये किस प्रकार है ये नक्शे में देखते हैं। ये आपका रहा गारो खासी जयंती है, मासिनराम चेरापूंजी वाला क्षेत्र। ठीक है, यहाँ पर सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। ठीक, ये हिमालय के कुछ पर्वत श्रेणियाँ हैं जिसको याद रखना अनिवार्य है हमारे लिए। ठीक, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 है, उत्पत्ति के आधार पर हिमालय पर्वत किस पर्वत काल से संबंधित है? देखिए आगे बढ़ते हैं, कैम्ब्रियन पूर्व काल ये नहीं है, प्रारंभिक पैलियोजोस, पैलियोजोस गलत है ये, अंतिम पैलियोजोइक कल्प, टर्सरी कल्प, सीधा सीधा आंसर लेता है इसका, टर्सरी कल्प का जो है आपका हिमालय पर्वत इस काल का से संबंधित है। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न, ये, ये वाला टॉपिक का प्रश्न जो है हमारा समाप्त होता है। आपको पिछली कक्षाओं में जो मैंने प्रश्न कराए थे वो कुछ इस प्रकार है, जिसका उत्तर होगा आपका इस प्रकार। ये रहा मुख्य भूमि, क्या पूछा था मैंने, मुख्य भूमि के लक्षद्वीप एवं अंडमान निकोबार द्वीप समूह को शामिल करते हुए भारतीय तटरेखा की लंबाई, तो आपका भारतीय तटरेखा की लंबाई 7517 किलोमीटर होगा आपका। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर आपका ये रहा आज का प्रश्न, कुछ इस प्रकार से आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर दीजिएगा और आप इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगा। जय हिंद।